तो दोस्तों वीवब हो जल लेटेस्ट टेखनोजी से लेश स्मार्टफोन को लॉंच करने वाला है और इस स्मार्टफोन में आपको अंदर के तरफ से पूप अप फ्लाइंग ड्रोन केमरा मिलेगा जो की फोन के अंदर से बाहर निकल कर आपकी फोट और वीडियो केप्चर करने में मदद करेगा इस डोन केमरे में आपको 200 मेगा पिक्सल का केमरा मिलेगा जिससे आप 8K रिकोडिंग कर सकते हैं और अल्टरा रेजिलेशन में आप फोट और वीडियो केप्चर कर सकते हैं और फोन में पावर देने के लिए आपको 6000 इमेज का बिक बेटरी का सपोर दिया गया है 120 हट का रिफ्रेट दिया गया है जैसे यहां पर आपको कॉलकॉम के तरफ से स्नेप ड्रेकरन का 765G का प्रोस मिलता है जो के लेटेस्ट टेक्मेशर पर काम करता है अगर आप हेवी यूजर हैं अगर गेमिंग का रिस्तमाल करते हैं PUBG, Free Fire, Call of Duty, High Graphics वाले गेम पाएंगे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वीवो के वल्ल्डर्स 1st flying drone camera phone के बारे में वो भी डीटेल में तो दोस्तों ये वीडियो concept and prediction पर based है तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच का Full HD Plus E3 एमूले डिस्प्ले डिस्प्ले डेशनी को मिलता है जो कि दोस्तो 120 Hz के High Reflect के सार आता है फोन में आपको दोस्तो इन डिस्प्ले फिंगर बीन सिंसर का सपोर्ट डिया गया है साथ ही में आपको फ्रंट और बेक पर Gorilla Glass 6 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है और दोस्तो बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन जी केमरास के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंड में 200 Megapixel का पूप-अप ड्रोन केमरा मिलता है जो कि दोस्तो पूप-अप होके ड्रोन जो है बाहर निकलता है और आपकी फोटो और वीडियो केप्चर करने में मरत करता है इसके आप साइज पर मच जाए ये ड्रोन की इसमें बहुत शमता देखने को मिल जाती है आपको इस फ्राइंड ड्रोन से आप 8K वीडियो रिकोडिंग कर सकते हैं और आप हाईली एंगल से फोटो और वीडियो केप्चर भी कर सकते हैं और दोस्तो इस फोन को पावर देनी के लिए 6000 इमेज का बेटरी का यूस किया गया है तो इसमें दोस्तो बेटरी स्ली बड़ी दी गई है क्योंकि जो ड्रोन केमरा है वो भी चार्ज होता है इसके अंदर बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के बेक साइट ये केमरे की यहाँ पर आपको 64 MP का कोड ये केमरा मिलता है यहाँ पर दोस्तो सोनी का सिंसर का यूस किया गया है इस से आप 4K recording कर सकते हैं 8 MP का ultra wedding गले 5 MP का micro और 2 MP का depth sensor दिया गया है और दोस्तो बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के OSN performance के बारे में तो दोस्तो यहाँ पर आपको Qualcomm के तरब से Snapdragon का 760G जो कि 5G को support करता है यह एक Octocore processor है जो कि 2.4 GHz पर clock है अगर आप heavy user हैं गेमिंग का जारा इस्तेमाल करते हैं अगर आप PUBG, Free Fire, Call of Duty और बाकी जो high graphics वाले game है वो आप यहाँ पर smoothly खेल सकते हैं और साथ ही में आप multitasking भी कर सकते हैं यहाँ पर आपको दोस्तो fun touch OS देखने को मिलता है जो कि दोस्तो वीवो के तरब से एक दम आपको latest देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको phone जो है वो Android 12 के साथ देखने को मिल जाएगा और इस phone में आपको दो रेंवरेंट देखने को मिलते हैं 8GB, 128GB और 12GB, 256GB के साथ और यहाँ पर आपको dedicated slot का support भी दिया गया है और दोस्तो बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की battery life की तो यहाँ पर आपको 6000 image का battery मिलेगा 65 watt का fast charging मिलेगा बात कर लेते हैं design की तो दोस्त आपको back side पर laser bag देखने को मिलता है design काफी premium है मतलब जो vivo का X60 series है उससे देखने को मिलता है आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलता है design आपको काफी बढ़िया देखने को मिलता है back side पर आपको kodi और camera मिलता है वही लेता का support है और नीचे की तरफ आपको vivo का branding देखने को मिल जाता है बात कर लेते हैं smartphone के expected price की तो इसका प्राइज है वह 50 से 70,000 पर के plus जा सकता है उपर जा सकता है बात करते हैं launch date की तो दोस्तों बता जा रहा है यह 2022 में आपको यह smartphone देखने को मिल जाता है और दोस्तों यह concept phone है मतलब vivo के तरफ से इसको patent किया गया है चाइना में तो दोस्तों यह concept phone है यह आ सकता है definitely क्योंकि यह दोस्तों जो camera का design किया गया है मतलब आपको देखा गया कि जो vivo है वो new new technology पर काम करता है vivo रोपो तो दोस्तों आप comment करके बताइए आप इस phone के बारे में क्या राए लगते है comment बताइएगा वीडियो च्रकने पर लाइक कर दिजेगा ज़्यादा शारा WhatsApp फिस्बूप पर शेयर कीजेगा और चैनल जै भरत बंदे मात्रम दोस्तों